जैन्वी कपूर और इशान खटर की फिल्म धड़क को मिली सफलतर जखुछ डिरेक्टर शशांग खेतान अब टैनिस पर फिल्म बनाना चाहते हैं ये बात उन्होंने अपने इंटर्वे में कही है खबर है कि सऑबिसाची मुखर्जी भी प्रियंका चोपर के लिए ड्रस्ते एयार करेंगे खबर के मताबिग अबुजानि और संदीव खोसला प्रियंका के लिए संगीत का लेहंगा डिजसाइन करेंगे जबके सब यसाची शादी के लेहंगा डिजाइन करेंगे शारु खान की बेटी सुहान खान सोचल मीडिया की सबसे मशूर स्टार केर है और वो मीडिया की भी फेवरिट है हाली में उनने अपने एक तस्वीर पोस्ट की है सुहान खान अपनी एक दोस के साथ बिंदाज अंदाज में पोस्ट देती नज़र आ रही है सैफ अली खान की बड़ी बेटी सारा अली खान इस साल के अंतुमें रणवीर सिंग की नई फिल्म सिंबा से बॉल्यूड में एंटर करेंगी सैफ ने कहा कि इब्राहिम भी बॉल्यूड में ही अपना करेर बनाना चाहते है खबर है कि रितिक रोशर ने अभी तक रोही धवन के फिल्म को साइन नहीं किया है एक मीडिया रिपूर्ट के नुसार रोही धवन ने अभी केवल अपनी सूपर हीरो फिल्म के स्ट्रिप को पूरा किया है उन्होंने इसकी कास्टिंग के बारे में सोचना भी शुरू नहीं किया है जजिन करण जोहर ने एलान किया कि वो यश और रोही जैसे प्यारे जुरूब बच्चे के पिता बन गये हैं तो उस बात की जानकारी की सुकु नहीं थी लेकिन हाली में खुलासा हुआ कि गरण जोहर की पिता बनने की खुशी की बारे में सिर्फ दिपिका बादुकून की ही जानकारी थी सल्मान खान अब धावी से भारती की शुटिंग खत्म करके लोट आए हैं और आते ही उन्होंने ब्रेक लिया है बताय जा रहा है कि सल्मान अपने फार्म हाउस पर चले गए है और वही पर आराम करेंगे सल्मान की फैमली के साथ लूलिय वन्तूर भी फार्म हाउस पर है सल्मान खाने हाली हैं बताया था कि उनकी डॉगी माईसन की मौत होगी बिगबॉस के विकेंड के बार एपसोर में सल्मान ने कहा कि अगर आज उनकी डॉग जिन्दा होती तो अरुग जिलोटा जस्कीन और दिपिका से बहतर सिंगर होती तनुशे जट्ता ने हैश्टक मीटू केंपेंड की तहित नारा पाटिकर पर छेटशार करने का आरुप लगाया था नारा के सपोर्ट में राखे सावन ने प्रेस कॉन्फेंस की थी जिसके बाद तनुशे ने राखे सावन पर 10 करूर की मानहनी का केस दरज किया है मीटू केंपेंड में अब टाइगर शॉप की फिल्म बागीटू की एक्टरिस ने असिस्टेन फिल्म डारेक्टर अधनान शेक पर छेटशार कारूप लगाया है इस एक्टरिस का नाम तानिया पॉलसी है और ये बागीटू की दूसरी लेड़ एक्टरिस थी